आज की विशेष खबरें जो सूची में है वह प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भारतीय हॉकी टीम को पेरिस ओलंपिक्स 2024 में कांस्य पदक जीतने पर हार्दिक बधाई दी है। ये जीत भारतीय खेल इतिहास में एक महत्वपूर्ण मील का पत्थर है और भारतीय हॉकी के पुनरुत्थान का प्रतीक है। भारतीय टीम ने अद्भुत प्रदर्शन करते हुए ओलंपिक्स में अपनी ताकत और सामर्थ्य का प्रदर्शन किया। प्रधानमंत्री मोदी ने अपने बधाई संदेश में कहा कि भारतीय हॉकी टीम ने देश को गर्वित किया है और यह जीत प्रत्येक भारतीय के लिए गर्व का क्षण है। उन्होंने टीम के सभी खिलाड़ियों और कोचिंग स्टाफ की मेहनत और समर्पण की सराहना की, जिसके कारण यह सफलता संभव हो पाई है। उन्होंने इस जीत को भारत की खेल प्रतिभा का शानदार प्रदर्शन बताया और कहा कि यह युवा खिलाड़ियों को खेलों में आगे बढ़ने के लिए प्रेरित करेगा। भारतीय हॉकी टीम के इस शानदार प्रदर्शन ने न केवल खेल प्रेमियों बल्कि पूरे देश को गौरवान्वित किया है। पेरिस ओलंपिक्स 2024 में कांस्य पदक जीतना भारतीय हॉकी के लिए एक बड़ी उपलब्धि है, जो कि टीम की कड़ी मेहनत और रणनीतिक खेल का नतीजा है। ये जीत भारतीय खेलों के लिए एक नई दिशा तय करेगी और भविष्य में भारतीय खिलाड़ियों को और भी उच्चतम लक्ष्य हासिल करने के लिए प्रेरित करेगी।
बात कर रहा हूँ सर।
कैसे हो भैया?
एकदम एकदम बढ़िया sir.
लगा आज मुझे
Congratulation sir.
बधाई हो आपको।
Thank you sir, thank you.
आपकी कमाल, आपने निवृत्ति घोषित कर दी आखिरी मैच।
Yes sir.
लेकिन आपको नई टीम तैयार करनी होगी भैया।
Yes sir, yes sir.
देखिए, मैं एक बात तो आज जरूर कहना चाहूंगा, दस खिलाड़ियों के साथ ब्रिटेन की लड़ाई आपकी, मुझे लगता है हिंदुस्तान का हॉकी को समझने वाला हर बच्चा इसको हमेशा याद रखेगा।
Sir. Thank you sir, thank you sir.
और इसको एक उदाहरण के रूप में माना जाएगा और मैं मानता हूं कि दुनिया में भी हॉकी।
प्रधानमंत्री ने अपने संदेश में यह भी कहा कि इस जीत ने यह साबित कर दिया है कि भारत का हॉकी में वर्चस्व फिर से स्थापित हो रहा है। उन्होंने टीम के कप्तान और सभी खिलाड़ियों की सराहना की जिन्होंने पूरी लगन और जोश के साथ खेला और टीम को यह अद्वितीय सफलता दिलाई। मोदी ने इस ऐतिहासिक उपलब्धि के लिए पूरी टीम को बधाई दी और कहा कि यह जीत देश के युवाओं के लिए एक प्रेरणा का स्रोत बनेगी। इस अवसर पर प्रधानमंत्री ने देशवासियों से भी अपील की कि वे खेलों में भारतीय खिलाड़ियों को और अधिक समर्थन दें और उन्हें प्रोत्साहित करें ताकि भारत अंतर्राष्ट्रीय खेल मंच पर और भी सफलताएं हासिल कर सके। उन्होंने कहा कि सरकार खेलों के विकास और खिलाड़ियों को बेहतर सुविधाएं प्रदान करने के लिए पूरी तरह से प्रतिबद्ध है। इस कांस्य पदक के साथ भारतीय हॉकी टीम ने ओलंपिक खेलों में अपनी मजबूत उपस्थिति दर्ज की है और ये जीत निश्चित रूप से भारतीय हॉकी के सुनहरे भविष्य का संकेत है। भारतीय टीम की यह उपलब्धि आने वाले समय में भारतीय खेलों के विकास और उन्नति में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगी। आज की खबरें इतना ही है। इसी तरह नवीनतम खबरें जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।